थोड़ी देर पहले जब ये बयान भी चल रहा था, हम यही चर्चा कर रहे थे कि फिर चाहे बीजेपी विपक्ष में रही हो या फिर अब इस वक्त इंडिया ब्लॉक जो है वो विपक्ष में बैठा हो, सबकी स्क्रिप्ट एक ही होती है। आकाश जी बहुत देर से कुछ कहना चाह रहे थे, कुछ ऐड करना चाह रहे थे, अब ज्यादा समय हालांकि बाकी नहीं रहा है, मेरे ख्याल से एक आखिरी रिएक्शन जो है सबका आ जाना चाहिए।
लेकिन कुछ समय तो मैं रिजर्व करता हूं।
10:48 का वक्त हो रहा है, बहुत कम समय बाकी है। जी
देखिए, अभी बात कर रहे थे मेरे दो मित्र कि इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी, क्या प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट करेगा, सरकार के पास क्या पैसा है। अभी हमें जो है रिविजिट करना पड़ेगा गुड ओल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड। अभी क्या इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड 80C का हिस्सा है। एक वक्त था जब इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड के लिए अलग से टैक्स एग्जेम्पशन होती थी। मेरे हिसाब से वो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड के लिए स्टैंड अलोन अलग से टैक्स एग्जेम्पशन आने की संभावना है। उससे क्या होगा, जनता आज जो है, we are a country of clear cut savers. Equity में देखिए किस तरह का पैसा आ रहा है, SIPs में किस तरह का पैसा आ रहा है। जनता वो पैसा देगी इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड के लिए और जनता के पैसे से जनता के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होगा और वो इंफ्रास्ट्रक्चर जॉब्स भी कहीं ना कहीं जनरेट होगा। तो कहीं ना कहीं out of the box ideas को मोटिवेट किया जाएगा। आज क्या है कि हमने ATC के अंदर से क्लब कर रखा है, बट एक वक्त था जब इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड अलग से होते थे, उस समय जनता लाइन लगा के इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड में इन्वेस्ट करती थी। तो मेरे हिसाब से वो इस बार आ सकता है इनोवेटिव प्लानिंग के तहत। उससे क्या है, देसी भाषा में कहूंगा, आम के आम गुठलियों के दाम।
ठीक है, अब बहुत कम समय बचा है चूंकि अजय जी, तो सबसे एक एक क्विक क्विक रिएक्शन ले लिया जाए कि किसकी क्या संभावना है, किस सेक्टर पर किसकी कितनी नजर बनी हुई है। सबसे पहले विजय जी आपसे शुरुआत कर रही हूँ, इस बजट में आपको किस सेक्टर से सबसे ज्यादा उम्मीदें?
नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर पर सरकार का सबसे ज़्यादा ध्यान होना है, उस पर मुझे ज़्यादा उम्मीद लगती है। लेकिन मैं एक एजुकेशन पर अभी चर्चा हो रही थी, वो भी इससे ही जुड़ा हुआ मसला है। रोजगार, मैं रोजगार को हमेशा चिंता की बात देखता हूँ कि अभी बात हुई कि सरकार जो है स्किल की बात करें, सरदाना साहब ने की, बहुत अच्छी बात है, यूनिवर्सिटीज़ की बात हुई, लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत भी मेडिकल सेक्टर जैसी है कि जो सरकार की यूनिवर्सिटीज़ हैं, सरकार के जो कॉलेजेज हैं, वहाँ पर कोई वोकेशनल कोर्सेज नहीं है, और जो नए वोकेशनल कोर्सेज, स्किल कोर्सेज जो आ रहे हैं वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में आ रहे हैं, और उनकी फ़ीस कितनी है ये आप जानते हैं। वो कोई मिडिल क्लास फैमिली आज किसी भी कोर्स में एडमिशन की फ़ीस 5 से 10 लाख रुपए है। तो सरकार को इस पर काम, ये कह देना कि नहीं हमने बहुत सारे कॉलेज को, वो प्राइवेट सेक्टर में है ना, तो क्या सरकारी सेक्टर में या जो यूनिवर्सिटीज़ का हिस्सा है वहाँ पर स्किल पर कोई काम हो रहा है, वोकेशनल कोर्सेज पे काम हो रहा है? कहीं नहीं हो रहा। वहाँ पे वही सब बेरोजगार तैयार कर रहे हैं आप ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट को। तो उस पर जब तक काम नहीं करेंगे तो ये आगे नहीं बढ़ पाएगा। ये बार बार हकीकत को और फैक्ट्स को समझना चाहिए। सर ने बात की अभी कि आउट ऑफ बॉक्स, मैं कह रहा हूँ आउट ऑफ बॉक्स पर काम नहीं करते आप, बॉक्सेस को टिक करने का काम करते हैं। तो आउट ऑफ बॉक्स से पहले जरूरी है बॉक्सेस को भी टिक करना, तो उसको भी देख लें कि कहाँ काम कर रहे हैं। ये मेडिकल सेक्टर में भी आयुष्मान योजना में 10 लाख करने से काम नहीं चलेगा ना, मेडिकल सेक्टर को ठीक करने की जरूरत है, एजुकेशन सेक्टर को, और ये दो सबसे इंपॉर्टेंट है जो आम आदमी को असर डालते हैं, और दोनों ही आम आदमी की दायरे से बाहर हो गए।
और ये देखिए फंड
नहीं, आम आदमी देखिए आईटीआई, अच्छा एक बात बताइए, जितने आईटीआई खुले हैं वो आम आदमी के दायरे से बाहर कैसे है? पूरा देश में जो है हर साल लगभग 3000 4000 के आसपास आईटीआई बढ़ाए गए हैं। ये आम आदमी स्किल के लिए तो आईटीआई से बेहतर क्या हो सकता है? दूसरा जो है, जो पुराने, नहीं पुराने हमारे जो पुराने सुन नहीं वो है भारत में।
आईटीआई में कौन सी स्किल की जाती है अवधेश जी, पता है आपको? वो अंडर स्किल्ड, जो सेमी स्किल भी नहीं है।
सुनिए, ऐसा है कि हमारे देश में रोजगार को समझने के लिए उदाहरण लीजिए। ये जो बता रहे हैं ना कि अंडर स्किल जो है, जो इसमें कहा गया है सर्वे में कि हमारी समस्या यह है कि हर दो में से एक जो रोजगार लायक हमारा युवा है वो अंडर स्किल्ड है, ये सर्वे में कहा है। लेकिन आज रोजगार समस्या क्या है? आपको ये घर बनाना हो ना, मैं कह रहा हूं लोग बेरोजगार है, एक राजमिस्त्री ठेकेदार को ढूंढिए, आपको घर 6 महीना में बनाना है, 6 साल लग जाएगा, उसके पास इतने काम होते हैं कि आप परेशान हो जाएंगे और आएगा नहीं। आप एक कंप्यूटर ऑपरेटर ढूंढिए, आप एक अच्छा ड्राइवर ढूंढिए, और ड्राइवर आपके पास है लेकिन जैसे आपसे प्रॉब्लम होगा उसको दूसरी नौकरी मिली हुई है। और ये स्थिति देश में है। तो रोजगार हमारे देश में वो समस्या नहीं है, जैसा रोजगार चाहिए उसमें तो समस्या हो सकती है। गांव में खेतों में काम करने के लिए मजदूर नहीं है। गांव में अगर आपको मकान की पेंटिंग करानी है तो मैं देखता हूं कि मोटरसाइकिल से बजाबता आता है, कपड़ा अपना कपड़ा उतार के वहां पहनता है, 10 बजे से 4 बजे काम कर देगा। पहले लोग कहते थे कि 2 घंटा और कर दो, नहीं करेगा, आपसे पैसा लेगा चला जाएगा, उसकी समस्या आ गई।
डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट जिसे विस्तार से
तो नॉर्मली देखिए इस देश में रोजगार की कमी तो मुझे नहीं दिखाई दिया है। यह है कि आपका एक्सपेक्टेशन जो है उस रूप में रोजगार नहीं है। व्यवहार में आप जाके देखिए लोगों को इतनी परेशानियां इस समय खेती में कि स्वयं जो है धान की कटाई करनी पड़ती है, गेहूं की कटाई करनी पड़ती है, क्योंकि मजदूर उपलब्ध नहीं है। तो अगर इतनी ही बेरोजगारी है तो लोग मिल क्यों नहीं रहे? मैं तो आपको कह रहा हूं कि एक असिस्टेंट ढूंढिए।
नहीं तो रोजगार का मतलब ये होता है कि जो जिस योग्य है उसे
नहीं
सर हम देखिए अब
वो रोजगार मिले। आप हर एक को मजदूर
और एकदम
हम सर
बनाकर तो
आइडियल
एम्प्लॉयमेंट से थोड़ा सा आगे
रोजगार नहीं दे सकते ना।
सिचुएशन धरती पर कभी नहीं हुई है।
बढ़ते हैं। मेरे ख्याल हमने सबसे विस्तृत चर्चा एम्प्लॉयमेंट पे की है
नहीं, नरेंद्र मोदी सरकार में मेरा मानना है कि धरातल पर काम बहुत ज्यादा बढ़ा है।
हेलो,
इस समय काम से खाली वही है जो नकारा होगा, जिसके पास बिल्कुल योग्यता नहीं होगी, उसका जो सपने देखता होगा अपनी जो है क्षमता से ज्यादा।
आप कहाँ से हो? ठीक है, आ रहा हूँ।
बाकी काम इस देश में उपलब्ध है लोगों को।
जी। अब एम्प्लॉयमेंट से थोड़ा सा आगे बढ़ के, क्योंकि अलग अलग सेक्टर की बात हो रही है, हर्षवर्धन जी डिफेंस सेक्टर पर अभी तक एक बार भी चर्चा नहीं हुई, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है और पिछली बार के बजट एलोकेशन में भी डिफेंस सेक्टर पर खासा जोर दिया गया था, वहां पर भी एलोकेशन बढ़ाया गया था।
अब देखिए, जैसे सारे क्षेत्रों की बात मैं करता हूं तो मैं तो पीछे से जाके पैरेलल खींचूंगा। इस देश में हम सब कुछ बाहर से लाते थे। चीन की कितनी चिंता हम लोगों ने की अभी थोड़ी देर पहले, लेकिन हम ये चिंता नहीं करते थे कि हमारी गोली, हमारा राइफल, हमारे कपड़े, हमारे सैनिकों के जूते सब बाहर से आते थे। आज हम लगभग बनाने लगे हैं 230 आइटम हैं जिनको हम बाहर से नहीं मंगाते।
इंडिजिनस हो गए हैं,
ये छोटी बात नहीं है, ये सरकार ये करके दिखाया उन्होंने।
बिल्कुल नहीं, बहुत बड़ी बात है, बिल्कुल सही बात।
और उससे आगे हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
हमारे यहाँ डीआरडीओ के खोजे हुए, तैयार किए हुए, बनाए हुए, वो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और एक आंकड़ा, चूंकि कई बार होता है कि हम जैसे अब हमें क्या है, हमने जैसे अभी बताया था कि एबीवीपी वाले नारा लगाते थे, बात सही है, 100% शिक्षा व्यय हो 10% और अभी 1% भी नहीं पहुंच पा रहे हैं ठीक से। अब ऐसे ही जो R&D है जिसकी इतनी चर्चा हुई, यूपीए शासनकाल का 2 गुना से अधिक खर्च एनडीए शासनकाल में होने लगा है। हम बिना तुलना के कोई बात नहीं कर सकते हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, पेटेंट के मामले में हम दुनिया में बहुत पीछे, लेकिन अब हम आगे जा रहे हैं। और जब हम स्टार्टअप इकोसिस्टम की बात करते हैं तो ठीक बात है कि कुछ मुश्किलें आई होंगी, लेकिन 700 से अगर 1 लाख स्टार्टअप हो गया है तो सब बंद नहीं हो। हमारे आसपास देखिए बहुत सी ऐसी खूबसूरत कहानियां चल रही हैं और शायद यही वजह है कि क्वालिटी जॉब्स की बात हो रही है और क्वालिटी जॉब्स वाली समस्या है। मैं फिर से कह रहा हूं, 80 लाख प्रतिवर्ष इसका रोजगार बनाने का तरीका तैयार करना होगा और मुझे इसमें कोई मुश्किल नहीं दिखती है। पिछले 10 सालों में जो काम हुए हैं वो शानदार हैं, हमारी फाउंडेशन बहुत शानदार, उस पर भव्य इमारत तैयार करनी, बजट में उसी दिशा में देख रहा हूं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि 10 लाख की टैक्स छूट दे दे तो पॉपुलिस्ट होगा, वो भी सरकार के ऊपर एहसान होगा, सरकार इधर एहसान नहीं करेगी।
अब देगी कि नहीं देगी छूट, इस पर तो आम आदमी की नजर रहती ही है। 10 सालों में तो कोई बदलाव हो नहीं पाया।
नहीं, डिफेंस बजट एक लाइन, डिफेंस बजट जो है इंटरिम बजट में 4.72% इंक्रीज हुआ था, 6.21 लाख करोड़ है।
जी, डिफेंस पे बात।
इसमें जो महत्वपूर्ण है कि जो हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट जो हो रहा है ना, उसमें प्राइवेट सेक्टर जो प्रोडक्शन है उसका कंट्रीब्यूशन 16,411 करोड़ रुपया हुआ है, जो 22% जो है हमारे डिफेंस प्रोडक्शन का है। तो प्राइवेट सेक्टर भी अब आया है। तो टोटल अगर 1.26 लाख करोड़ का हम डिफेंस प्रोडक्शन सामान कर सके हैं और 23,000 करोड़ का निर्यात कर सके हैं, तो ये एक उम्मीद जगानी चाहिए कि भारत में कुछ देश ही इस पर थे। धीरे धीरे हमारा, अच्छा रूस के साथ अभी प्राइम मिनिस्टर गए थे, तो जितने जो है साथ मिलकर के डिफेंस प्रोडक्शन का हुआ है, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन का हुआ है, इसको ऐसे देखिए कि तात्कालिक करने की बजाय धीरे धीरे जो नरेंद्र मोदी सरकार की पॉलिसी है कि एक ठोस बेस्ट बना दो कि आगे वो काम अभी भले उसका तात्कालिक परिणाम नहीं आए, लेकिन वो आने वाले समय में वो लंबे समय तक भारत को वहां स्ट्रांग करे। वो स्किल के क्षेत्र में भी है, वो
डिफेंस सेक्टर में, अच्छा मैं चलिए रैंकिंग आपसे पूछती हूँ, अगर 10 आउट ऑफ मार्किंग आपको करनी होगी, डिफेंस सेक्टर में भारत किस तरीके से विकास कर रहा है, बजट के एलोकेशन से सरकार से लेकर पूरा सेक्टर कैसे बूम कर रहा है?
रेडिकल चेंज है। अगर नहीं रेडिकल चेंज है कि ये इस दिशा में हम सोचते ही नहीं थे कि हम क्या कर सकते हैं, और सोच हुआ है, अब उसका परिणाम आने लगा है।
आप तो 10 में से 11 दे देंगे।
तो इसलिए रैंकिंग में 10 में से 9 दे दूं, 8 दे दूं, नहीं है वो, ये रेडिकल चेंज हुआ है।
एक आंकड़ा बता दो,
भारत का अप्रोच जैसे कई क्षेत्रों में बढ़ा है, बदला है, वैसे ही एक कंप्लीट अप्रोच चेंज हो गया है कि हम इंपोर्टर तो रहेंगे कुछ क्षेत्रों में, लेकिन आप हमको जो सामान देना है हमारे देश में बनाइए, टेक्नोलॉजी हमारे साथ मिलकर बनाइए, हम खुद भी निर्यातक बन सकते हैं आपके साथ मिलकर के, और ऐसे देशों के साथ चाहे हिंद महासागर हो, समझौते किए गए हैं और हम मिसाइल्स तक बेचने लगे हैं।
एक लाइन बोल दूं, निर्मला जी आ जाएंगे।
तो इसमें नंबर क्या है, भारत का एक अप्रोच बदल चुका है।
मेरी मार्केट अभी तक कैपिटल
बोल दीजिए एक बार आप,
एक लाइन सिर्फ बोल दूं,
मार्केट और स्टॉक मार्केट
बस एक
देखिए
टच ही नहीं हुई है।
मिनट।
एक रखिएगा।
होता क्या है,
लेकिन
मेरा बाजार कैपिटल मार्केट और स्टॉक मार्केट अभी तक टच नहीं हुआ है।
जब एक लाइन जब दुनिया में कोई देश अपनी इकोनॉमी का साइज बढ़ाता है तभी उसका हिस्सा कुछ मिलेगा, कम ज्यादा मिल सकता है। जब मोदी सरकार आई थी तो करीब 18 लाख करोड़ का भारत का बजट था, आज करीब 47-48 लाख करोड़ का बजट है। आप कोशिश कीजिए समझने की कि हमारी इकोनॉमी का साइज कितना बड़ा, और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हम पिछले 10 सालों में बेहतर हुए, लोगों का जीवन स्तर बेहतर हुआ, जो हमें दिखता नहीं।
अच्छा, 3 मिनट का वक्त अब बाकी रह
वो
कैपिटल
गया
स्टॉक की बात कर रहे हैं
मार्केट और स्टॉक
बस।
आकाश जी।
मार्केट
अजय जी आपके पास लौटूं उससे पहले
हाँ, क्या क्या रिपोर्ट
नहीं,
एक एक रिएक्शन
आ रही है सर?
उसको तो आपने जो है इग्नोर करके कैसे बढ़ेंगे?
सबका ले लूं, एक छोटा
80,000 का आंकड़ा हमने छू के
हाँ
देखिए मीनाक्षी जी,
दिखाया है, तो उसको रॉयल इग्नोर कम से कम ना दीजिए मेरे हिसाब से।
हाँ आ रही है
क्योंकि आज आम हिंदुस्तानी की मार्केट है, म्यूचुअल फंड में SIP के थ्रू आम हिंदुस्तानी आज इन्वेस्ट कर रहा है, ये हमारी अचीवमेंट है। और स्टॉक मार्केट में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में मेरे हिसाब से कंसेशन आना चाहिए। जिस तरीके से आम हिंदुस्तानी, आम हाउसवाइफ, आम एम्प्लॉय 5,000 रुपए की SIP से जुड़ा हुआ है, वो दिखा रहा है कि इंडिया डेट से कैसे इक्विटी में जा रहा है और कैसे दुनिया में हम नए कीर्तिमान स्थापित कर रहे हैं। साथ ही साथ फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को लेके भी अब कुछ कंसेशंस की उम्मीद है हमें, क्योंकि मार्केट रोबस्ट होगी, मार्केट स्ट्रांग होगी, तो जाहिर सी बात है इंडस्ट्री लगाने के लिए वहां से भी पैसा आएगा। फिर क्या होगा, नए इशू आएंगे, नए इश्यूज के जरिए वो जो बात हो रही थी कि पैसा कहां से आएगा, पब्लिक पैसा देगी
सर, आखिरी 1.5
सिर्फ
स्ट्रक्चरल चेंजेस
मिनट, अब तो उतना भी
2 मिनट का वक्त
में।
नहीं बाकी है।
डेढ़ मिनट
रह गया है।
नहीं समीर
में एक
समीर जी जल्दी से,
जी, नहीं sir sir
काउंटर capital
<laughs> Sameer ji,
sir Sameer ji
gains वाला हिस्सा सही है, कैपिटल गेन्स टैक्स में छूट देनी चाहिए, लेकिन FPI को छूट नहीं देना चाहिए।
नहीं सर्वे में ना सर्वे सुनिए,
FPI में बहुत गड़बड़ जाला है,
सर
सर्वे में
मेरा ये कहना है,
बजट
FDI के जरिए आने में।
सेक्टर पर कंसर्न
के बाद और बात
एक मिनट,
किया गया है।
करेंगे समीर जी।
मेरा ये कहना है, देखिए डिफेंस के अंदर बजट बढ़ाना ठीक है, देश की सुरक्षा के लिए जरूरी है कि डिफेंस का बजट आप बढ़ाओ, लेकिन डिफेंस के बजट को मैं सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि नहीं मानता हूँ।
समीर जी हाँ,
डिफेंस है आपके देश की उन्नति का नहीं, बेसिकली जहां रोजगार बढ़े, लोगों की सुविधाएं बढ़े, महंगाई कम हो, वो जरूरी है। डिफेंस में बजट बढ़ाना जरूरी है कि ठीक है आपकी सुरक्षा के लिए जरूरी है, लेकिन डिफेंस का बजट बढ़ना सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि नहीं है। आप दूसरे क्षेत्र में कितना बेहतर कर रहे हो, उसके साथ साथ वो ज्यादा कि वहां कितना फंड अलॉट कर रहे हो और वहां कितना ज्यादा एम्प्लॉयमेंट ला रहे हो, ग्रोथ ला रहे हो, महंगाई कम लेके आ रहे हो, निवेश कितना आ रहा है, लोगों का जीवन कितना बेहतर हो रहा है, वो ज्यादा महत्व रखता है।
अब तो सर मैं 10 से 15 सेकेंड ही
सर डिफेंस एक्सपोर्ट और
लेकिन
दे पाऊंगी।
डिफेंस
विजय,
समीर जी,
प्रोडक्शन में
एक मिनट, विजय
चीन जैसा
रोजगार नहीं होगा
सरदाना जी
देश बगल में है,
ना, डिफेंस
सर देखिए तो
नहीं, उसमें
आप कैसे?
प्रोडक्शन और
कम
33 सेकेंड बाकी है।
डिफेंस
की भी बात नहीं कर रहा हूं,
विजय जी, विजय
एक्सपोर्ट में।
उसके साथ आप दूसरे भी कितना कर
जी,
देखिए,
रहे हो।
विजय जी।
जहाँ तक बात है, आप कुछ भी घोषणाएं करिए, पिछले 75 साल से घोषणाएं हो रही हैं, 10 साल में घोषणाएं हुई, काम हुआ, इसमें कोई दो राय नहीं। सवाल इस बात का है कि आप जो सोच के घोषणाएं कर रहे हैं, देश के टैक्स पेयर का पैसा एलोकेट कर रहे हैं, उधार लेके एलोकेट कर रहे हैं, उसका आउटकम क्या है, उसकी मॉनिटरिंग क्यों नहीं होती?